मैं रेनू आप सभी का अपने चैनल में स्वागत करती हूँ और आज मैं आप सभी को लेकर बायरोड अमरकंटक चलूँगी हम पीछे देखे गाड़ी है, हम बायरोड अमरकंटक जाएंगे मेरी फ्रेंड लो मेरे साथ है, तो आपनों भी मेरे साथ चलिए और वहाँ जाकर हम देखेंगे कि हम बायरोड कैसे जाते हैं, कहां ठहरते हैं, कहां खाना काते हैं इस सब की जानकारी में मैं आप लोगों को दूँगी तो अभी मैं खड़ी हूँ बिलासपूर के हाईवे में, तो हम बिलासपूर से अमरकंटक जाएंगे अगर आप ट्रेन से जाना चाहते हैं, तो आप पेंडरा से आप बायरोड अमरकंटक जा सकते हैं तो अब हम यहाँ पे अभी खड़े हैं रतनपूर हाईवे में, और हम रतनपूर होते हुए अमरकंटक जाएंगे तो यहाँ से अमरकंटक की दूरी 117 किलो मीटर है, तो हमें दूर से ही स्री सिद्ध यंत्र पीट दिखाई दे रहा है, भैरबाबा का मंदिर है इसको पार करते हुए अमरकंटक पहुंचेंगे हम, आज हम यहाँ दर्शन नहीं करेंगे, क्योंकि हम इसके पहले हाँ पे दर्शन कर चुके हैं तो और रास्ते में हमें महा माया मंदिर भी दिखाई देगा, मैं भी आप लोग को दिखाऊंगी तो हम बाय रोड जा रहे हैं, हम हर्याली के बीच से, नेचर के बीच से होते हुए अमरकंटक पहुंचेंगे तो मैं आप लोग को पुरा रास्ता भी दिखाऊंगी, कि किस तरह का रास्ता है, घाटी है देखें, हम एक महा माया मंदिर का सक्ती पीट का बोड दिखाई दिया, यानि हम मंदिर आने वाला है तो हमें दूर से ही मंदीर का gate दिखाई दे रहा है चली हमके पाजया के दिखाते है देखे यह मंदीर का gate है जो left side में दिखाई दे रहा है यहाँ से board लगा हुआ है जिसमें लिखा है कि यहाँ से रास्ता है महामाया मंदीर जाने का तो मैं यहाँ पे थोड़ा गाड़ी स्लो करके आप लों को दिखा दे रही हूं कि इस रास्ते से होते वे जिनको महामाया मंदिर जाना है यहाँ से महामाया मंदिर जाके दर्शन कर सकता है लेकिन हम यहाँ भी दर्शन करने नहीं जाएंगे हम आगे निकल जाएंगे क्योंक किलोमीटर है अमरकंटक और अभी हम जाएं यहां से 75 किलोमीटर है तो हमें 75 किलोमीटर का रास्ता तै करना है यहां का चारोर की जो बड़े-बड़े पेड़ पौदे हैं इसे देखकर ऐसा लग रहा है कि हम कश्मीर में आ गए हैं बहुत ही सुन्दर हर्याली है चारोर और Audi का देखिए सूर्य की रौष्णी धीमी-धी मी रौष्णी छन क में आ रही है हम अभी केंची में है केंची 5 पहुं और लाइंसे डाबा आए आपनों यहां फे खाना खा सकतें उतरके यांपें बाबा काट रावा है कि ही छाट्रेस्ट डीन और इस साइड में हैं कि अ लेहां में आके देखते हैं क्या है खाने को आप लेहां पर आके कोई भी ठावा में खा सकते हैं यह रिखे दरम धावा है कि अब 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 इसमें बेटे हैं कि अब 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 है कि झावा में चारों सबसे दिखा दी धावा बहुत यह अच्छा है आप एक पर मन कंटक जाने के पहले आपे खाके मर कंटक में एंट्री करें यह हम अमर कंटक में एंट्री कर रहे हैं यह बॉर्डर है 36 गड़ एंपी का देखिए यह वाला यहां पे पूछ लेंगे आप यह देखिए बॉर्डर है यह देखिए कबीर चब उत्रा 500 मिटर यह हम लोग को कबीर चब उत्रा जाना है देखिए कबीर चब उत्रा जाना है हमने जो कॉटेज बुक किया है वो 36 गड़ टूरिजम बोड का है तो वो सहर से 57 किलो मिटर पहले ही इस्तित है और यह देखिए एरो है यहां से अंदर जाने का रास्ता है और जो 36 गड़ टूरिजम बोड का रहता है वो नेचर के बीच में पहाड की वादियों के बीच में और थोड़ा एकान जगह में ही बनाते हैं इस तरह के कॉटेज उलों तो हम चली इस रास्ते से अंदर जाते हैं क्योंकि यहां पे आसपस कोई दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन रास्ता यही है और बहुत हरी आली के बीच में एकाटेज बनाया जाता है जिससे की लोग यहां पे आके सांती के दो पल व्यतित कर सके तो हम लगभग पहुच चुके हैं अपने कॉर्टेज के पास कि यहां पे हम लोग रूम बुक कराए हैं और चलिए मैं अपने कमरे में आप लोग को ले चलती हूं जो रूम हम लोग को मिला है यहां से सीडी है यह मेरी फ्रेंड लोग खड़ी है रूम में जाने के लिए तयार है चलो रूम के बाहरे देखे यहां पे सोफा लगा हुआ है डानिंग सबीस है ओपन त्यरी सहां पे देखे यहां से बैठके आप बाहर का नजारा भी ले सकते हैं एवाए इसका नजारा आप लीजे हैं यहां यह देखिए और यह डबल बैट देखिए एसी भी है लेकिन हम ठड़ में आया है तो एसी का उपयोग नहीं करेंगे अहां पंखा भी यह साइड में और यह देखिए रूम काफी बड़ा है यहां तीवी है टीवी यह चेंजिंग रूम है यह देखिए हां पर बहुत- इथे चेंजिंग रूम थεςदेखिए और देखिए वाश्रूम जी काफी बड़ा है ओ वपर गेजर वह गयरह सब है इन चेंग ह्याहा इनट है इस यहां से देख सकते हमें परना देखिए यहां से रोम से बैट क्या भी देख सकते हैं पूरा कांच लगा हुआ है एक देख बहुतTheyimat थे करा रहे यहां से में यहां से आपने नंुको दिखा दू रूम काफी बड़ा है यहां से बाहर करना जारा देखती हूं देखें बाहर का वियू देखिए काफी खुब्सूरत वियू है यहां का रात में गांपर में देखती हूं कैसा आता है रात का अभी दिन का दिखा रही हूं आप लोगं को देखिए हम लोग को मस्ते करने वाले हैं इस होटल में जिसको भी बुकिंग करना होगा मैं नीचे नमर दे दूँगी आप उस नमर में कॉंटेक्टर के बुक कर सकते हैं एक बार मैं बाहर से आप लोग को विव दिखा दे रही हूँ देखे चारो तरफ और ये जो कॉटेज है इसमें दो रूम है तो हमने दो रूम बुक कर आया है तो एक रूम का किराया 2500 है और दो रूम का 5000 है इस तरह से हमने तीन रूम यहाँ पर बुक कर आया है एक दुसरे ας जगा में हमारा से इस तरह से हमारा 7500 रूपए लगा है stesso में रुके इस कॉ्टेज रात का लूक है यह के लिए के छिन वंब ले थे एक रूब इहाँ है तो यह है इस पेस डानींगा इस स्पेस है कि अड के और एक रूम हह you है कि यह मलबन का रात vari है यहां का और यहां से बैटके open terrace है यहां से बैटके आप बाहर कभी नजारा ले सकते हैं यह देखिए यह बहुत ही अच्छा व्यू है यहां प्याँ पाईए तो जरूर एक बार रुकिए इसका फेयर पच्चीस सो रुपए है अभी हम लोग पच्चीस सो रुपए में बुक किये थे 2500 नीचे पार्किंग एरिया भी है यहां पर मैं एक और होटल को रिकमेंट कर सकते हूं आप लोग को गोपाल तपोवन यह भी नया बना हुआ है तो इसमें भी बहुत अच्छी facility है यहां का भी रूम रेट 2500 रुपए करके है देखिए अंदर का इस तरीके से बैड है डबल सब्सक्राइब यहां से मेला ग्राउंड राचीन मंदीर समू नर्मदा कुंड और माई की बगिया इस राश्ते से आप जा सकते हैं और यह सर्किट हाउस मोड है आप चाहें तो यहां माडवारी भोजिनाल है इसके बगल में भी एक और है बसंत रेस्ट्रेंट यहां पर खाना खा सकते हैं बहुत ही अच्छा है फ्फाली सिुक्राइब है और एलवारी आप शाल सकते हैं अमिरों यही पर खाना खा रहा है कर दो समय है फेसमें पर गर्म खाना घासला हुरा है ah nun भी शलाट लाया है चट्थी अलाग है अल्भी रूए कि अगड़ी सब्झी समय साली इसमें सब्ढ़े हैं जीकां सब्थाना system यह मेरे पूरे एक दिन का वीडियो है मैं कहां ठरी कहां पर खाना खाई मैंने कोशिच किया है कि आपको अच्छे से अच्छे होटल और अच्छे से अच्छे रेस्टूरेंट का पता बता पाऊं अगर आप आए तो एक बार जुरूर यहां पर विजिट करिए अगर मेरा ब